Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को Study with Aim के द्वारा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए जा रहे हैं। देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रैक्टिस सेट हैं और इन प्रैक्टिस सेट्स को टोटली आईओ के पैटर्न पर तैयार किया गया है, जो कि आपके वीडियो वीपीडीओ एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। और इससे पहले भी आप सभी को काफ़ी सारे प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा दिए गए हैं। जिन लोगों ने पुराने प्रैक्टिस सेट्स नहीं देखे हैं तो आप Study with Aim पर विजिट करके देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं। देखिए, हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं लल्लू लाल। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम है। देखिए, प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम है मंगल सूत्र। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निराला को कैसा कवि माना जाता है? निराला को माना जाता है क्रांतिकारी कवि। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गुलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ है। देखिए, गुलर का फूल होना इस मुहावरे का अर्थ है दुर्लभ होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगोचर। अगोचर क्या होता है? देखिए, जिसका अनुभव इंद्रियों को न हो इसे कहा जाता है अगोचर, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चर्र मर्र खुल गए अर्र, स्वर स्फुटों में कौन सा अलंकार है? तो देखिए, चर्र मर्र खुल गए अर्र, इन स्वर स्फुटों में है अनुप्रास अलंकार। अगला क्वेश्चन है, हो सकता है राम का काम बन जाए, किस प्रकार का ये वाक्य है बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर संदेहवाचक वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं, ये वाक्य किस प्रकार का है बताना है। तो देखिए, राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं, तो ये वाक्य है आपका संयुक्त वाक्य। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए, वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है खड़ी बोली।
ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? देखिए करेक्ट आंसर है आपका इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। देखिए नीचे दिए गए जो विकल्प हैं इनमें से तत्सम शब्द है गोधूम, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? उत्पत्ति के आधार पर शब्द के होते हैं चार भेद। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो देखिए वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है इनमें से बर्तन, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है, दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है। तो देखिए दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है आपका सुधाकर। अगला क्वेश्चन है, वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? देखिए वह घर से बाहर गया इस वाक्य में है कौन सा कारक? अपादान कारक। अगला क्वेश्चन है, निम्न में विकारी शब्द कौन सा है? तो देखिए इन शब्दों में से विकारी शब्द बताना है। जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट कीजिए जल्दी से। तो देखिए जिन लोगों को नहीं आ रहा है मैं बता देती हूँ, इनमें से विकारी शब्द है आपका लड़का। अगला देखेंगे, सभा में बीसियों लोग थे, इसमें विशेषण का कौन सा भेद है? तो देखिए सभा में बीसियों लोग थे, इसमें विशेषण का भेद है अनिश्चित वाचक संख्या, अनिश्चित संख्या वाचक। अगला क्वेश्चन है, मंद का विलोम शब्द है। देखिए मंद का विलोम क्या हो जाएगा? मंद का विलोम हो जाएगा द्रुत। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने रेडियो को क्या कहा? गांधी जी ने रेडियो को कहा था अद्भुत शक्ति। अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन में रंगीन प्रसारण का शुभारंभ कब से हुआ था? देखिए दूरदर्शन में रंगीन प्रसारण का शुभारंभ हुआ था वर्ष 1982 से, यानी कि ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, टी आर ए आई का पूरा रूप क्या है? तो देखिए टी आर ए आई का फुल फॉर्म यहाँ पे बताना है। करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे telecom regulatory authority of India, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं अहिंसा दिवस मनाया जाता है आपके 21 सितंबर को। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र किस विषय पर लिखी गई पुस्तक है? तो देखिए अर्थशास्त्र इस एक पुस्तक का नाम है और ये किस विषय पर लिखी गई पुस्तक है? करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे राजनीति, राजनीति पर लिखी गई ये पुस्तक है जिसका नाम है अर्थशास्त्र। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सिनेमा के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए सिनेमा के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है कौन सा? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। अगला क्वेश्चन है, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में लिया गया है? करेक्ट आंसर है शीर्ष भाग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वायुसेना में प्रथम महिला पायलट कौन है? देखिए, वायुसेना में प्रथम महिला पायलट बतानी है तो ये महिला पायलट हैं हरिता कौर दयाल। अगला क्वेश्चन है, स्पेन की संसद का नाम क्या है? स्पेन की संसद का नाम है कॉर्टेस। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आईबीएम का अर्थ है। देखिए, आईबीएम का फुल फॉर्म बताना है तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। अगला क्वेश्चन है, प्रमुख मेमोरी डेस्क के समन्वय से कार्य करती है। देखिए, प्रमुख मेमोरी जो होती है ये सीपीयू के समन्वय से कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से आउटपुट डिवाइस है। तो देखिए, इनमें से आउटपुट डिवाइस है आपकी कौन सी? प्रिंटर है, स्पीकर है, प्रोजेक्टर भी है, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, खालसाओं के पांच अनिवार्य लक्षण जिन्हें पांच कक्के कहा जाता है, किसने निर्धारित किए थे? तो देखिए, खालसाओं के पांच अनिवार्य लक्षण यानी कि पांच कक्के निर्धारित किए थे गुरु गोविंद सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अद्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? अद्वैतवाद सिद्धांत के प्रतिपादक हैं शंकराचार्य। अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन के प्रथम समाचार वाचिका कौन थी? देखिए, दूरदर्शन की प्रथम समाचार वाचिका थी प्रतिमा पुरी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऑल इंडिया रेडियो का नाम परिवर्तित कर आकाशवाणी किस वर्ष किया गया? देखिए, ऑल इंडिया रेडियो का नाम परिवर्तित कर आकाशवाणी किया गया और किस वर्ष किया गया? ये वर्ष था आपका उन्नीस सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तृतीय पंचवर्षीय योजना की कार्यनीति में सर्वाधिक बल किस क्षेत्र के विकास को दिया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे कृषि के क्षेत्र को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो है। मेक इन इंडिया जो कार्यक्रम चलाया गया है इसका लोगो क्या है? इसका लोगो है शेर। अगला क्वेश्चन है, किसी देश के आर्थिक वृद्धि के सर्वाधिक उपयुक्त माप है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी। किसी देश के आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है सकल घरेलू उत्पाद। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? देखिए, भारत का सबसे बड़ा उद्योग है कपड़ा उद्योग। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति के दौरान मोटे अनाजों और दलहन का उत्पादन क्या हुआ था ये बताना है। देखिए, हरित क्रांति के दौरान मोटे अनाजों और दलहन का जो उत्पादन है ये घटा था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाइड्रोजन बम कितने किसने विकसित किया था? देखिए, हाइड्रोजन बम को विकसित किया था एडवर्ड टेलर ने। अगला क्वेश्चन है, बैरल में कितने लीटर होते हैं? देखिए, बैरल में होते हैं आपके 159 लीटर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? इनमें से सुमेलित नहीं है आपका टैक्योमीटर दाबांतर। दाबांतर किससे मापा जाता है? अगर आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो देखिए, वो संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की थी किसने? सच्चिदानंद सिन्हा ने। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध है। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध है शपथ तथा प्रतिज्ञान से। अगला क्वेश्चन है, नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ की गई है? देखिए, नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा की गई है कहाँ पर? 1955 के नागरिकता कानून में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 18 के प्रावधानों के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? करेक्ट आंसर है आपका राज्यसभा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में से किसने छोड़ा था? तो देखिए, भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा था भारत सरकार अधिनियम 1935 ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, निम्न में कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? देखिए, सिक्किम राज्य में स्थित दर्रा है आपका नाथुला एवं जेलेपला। अगला क्वेश्चन है, वैन गंगा तथा पैन गंगा किसकी सहायक नदी है? देखिए, वैन गंगा तथा पैन गंगा ये सहायक नदियाँ हैं गोदावरी नदी की। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को आज की ये क्लास काफ़ी पसंद आ रही है तो आप सभी लोग लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और सेशन आप सभी लोग शेयर ज़रूर कीजिएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आप सभी को ये प्रैक्टिस सेट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं study with Aim के द्वारा, तो शेयर ज़रूर कीजिएगा इन क्लासेस को। अगला है आपका थीन बाँध किस नदी पर बनाया गया है? देखिए, थीन बाँध बनाया गया है रावी नदी पर। अगला क्वेश्चन है, वनों की सुरक्षा के लिए स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सर्वप्रथम किस वर्ष सरकार द्वारा वन नीति की घोषणा की गई? तो देखिए, वनों की सुरक्षा के लिए स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सरकार द्वारा वन नीति की घोषणा की गई और ये वर्ष कौन सा था? ये वर्ष था उन्नीस सौ बावन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पूरे वर्ष एक ही दिशा में प्रवाहित होने वाली पवन क्या कहलाती है? देखिए, पूरे वर्ष एक ही दिशा में प्रवाहित होने वाली पवन कहलाती है सनातनी पवन। अगला क्वेश्चन है, पठारी क्षेत्रों में निम्न में से कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? पठारी क्षेत्रों में नहीं पाया जाता है खनिज तेल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी निम्नलिखित में से कौन था? तो देखिए, रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी था इनमें से कौन? हेस्टिंग्स। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसने बयान दिया था मनुष्य मुक्त पैदा हुआ है लेकिन वह सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ है? तो ये बयान दिया था रूसो ने। अगला क्वेश्चन है, हिरोशिमा पर पहला एटम बम गिराया गया था। हिरोशिमा पर पहला एटम बम गिराया गया था 6 अगस्त 1945 को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन जो कि वर्ष 1931 में हुई थी की अध्यक्षता की थी? तो देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दर्पण में देखने पर एक घड़ी चार बजकर चालीस मिनट समय दर्शाती है, सही समय क्या है? तो देखिए, सही समय होगा सात बजकर बीस मिनट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, परसों मेरा जन्मदिन है, अगले सप्ताह उसी दिन एक त्योहार है, आज रविवार है, त्योहार के ठीक बाद कौन सा दिन होगा? तो देखिए, त्योहार के ठीक बाद हो जाएगा बुधवार। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अलकनंदा व गरुड़ गंगा के संगम पर स्थित है। अलकनंदा व गरुड़ गंगा के संगम पर स्थित है पैनखंडा, जो कि चमोली में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तर प्रदेश के कितने हिमालयी जिलों को काटकर उत्तराखंड का गठन किया गया? उत्तर प्रदेश के कितने हिमालयी जिलों को? तो ये हिमालयी जिले थे तेरह हिमालयी जिले जिन्हें काटकर उत्तराखंड का गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान के स्वात घाटी के समान शिल्प के बर्तन व शिल्प सामग्री प्राप्त हुए हैं, कहाँ से प्राप्त हुए हैं ये बताना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मलारी से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पर्वतीय विकास जन समिति नामक संगठन की स्थापना कब हुई? पर्वतीय विकास जन समिति नामक संगठन की स्थापना हुई थी वर्ष 1950 में। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर एस सी खरकवाल ने राज्य को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा है? डॉक्टर एस सी खरकवाल ने राज्य को कितने जलवायु क्षेत्रों में? कुल छह जलवायु क्षेत्रों में बांटा है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा भूकंप सर्वाधिक तीव्रता का था? तो देखिए, दिए गए भूकंप में से सर्वाधिक तीव्रता का भूकंप था चमोली का भूकंप, जो कि वर्ष 1999 में आया था। अगला देखेंगे, देवसाड़ी खिल खिलड़ा ताल स्थित है। देवसाड़ी खिड़ा ताल कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो ये ताल स्थित है उत्तरकाशी जनपद में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाथी पर्वत किस बुग्याल के निकट स्थित है? देखिए, हाथी पर्वत स्थित है किस बुग्याल के निकट? गुरसों बुग्याल के निकट। गुरसों बुग्याल किस जनपद में स्थित है? अगर आपको आंसर आ रहा है तो कमेंट कीजिए। अगला देखेंगे, कस्तूरी मृग फार्म योजना कब की है? तो देखिए, कस्तूरी मृग फार्म योजना जो है ये योजना है कब की? वर्ष 1980-81 की। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस फसल की खेती की जाती है? राज्य के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर फसल किसकी की जाती है? गेहूँ की की जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गेहूँ के फसल की खेती की जाती है। अगला है, ब्रह्म कमल के लिए प्रसिद्ध पंच केदार कौन सा है? ब्रह्म कमल के लिए प्रसिद्ध पंच केदार है आपका रुद्रनाथ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से यूरोपियन वाद्य यंत्र कौन सा है? देखिए इनमें से यूरोपियन वाद्य यंत्र बताना है, तो ये वाद्य यंत्र है मसकबेन, जो कि यूरोपियन वाद्य यंत्र है। अगला क्वेश्चन है, गुंठी या फिर ठ्वाक पहने जाते हैं। गुंठी या फिर ठ्वाक पहने जाते हैं हाथ में। अगला क्वेश्चन है, राज्य के तेरह जिलों में से कितने जिलों में लिंगानुपात हजार से अधिक है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सात जिलों में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस जनजाति में विवाहोपरांत लड़की को रयांती कहा जाता है? तो ये जनजाति है आपकी जौनसारी जनजाति, जिसमें विवाहोपरांत यानी कि शादी के बाद लड़की को कहा जाता है रयांती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यासागर नौटियाल की अध्यक्षता में बाँध विरोधी समिति का गठन कब हुआ था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वर्ष 1978 में। अगला क्वेश्चन है, लोहिया हेड परियोजना का संबंध किस जिले से है? लोहिया हेड परियोजना का संबंध है उधम सिंह नगर से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय देहरादून की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय देहरादून में स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 2005 में। अगला क्वेश्चन है, गोस्वामी तुलसीदास कबीर की साखी रामक नामक रचनाएँ किसकी हैं? तो देखिए गोस्वामी तुलसीदास और कबीर की साखी, ये रचनाएँ हैं किसकी? करेक्ट आंसर है आपका डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल की। अगला देखेंगे, राजेंद्र धस्माना का जन्म हुआ था। राजेंद्र धस्माना का जन्म हुआ था पौड़ी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन है, गलत का चयन कीजिए। तो यहाँ पे गलत का चयन कर लेना है। करेक्ट आंसर है आपका यहाँ पे एक कुड़ी बराबर दो किलोग्राम, ये आपका गलत युग्म है। अगला देखेंगे, हरीश भाकुनी का संबंध है। हरीश भाकुनी का संबंध है किससे? हॉकी से। अगला क्वेश्चन है, ल्वाली झील स्थित है। ल्वाली झील आपकी स्थित है कहाँ पर? देखिए ल्वाली झील है पौड़ी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टेक टू पिंडारी ग्लेशियर पुस्तक के लेखक कौन है? टेक टू पिंडारी ग्लेशियर इस पुस्तक के लेखक बताने हैं। इस पुस्तक के लेखक हैं जॉन गोरे। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी? गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना हुई थी वर्ष 1901 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, चौहान पाटा प्राचीन नाम है। चौहान पाटा प्राचीन नाम है काठगोदाम का। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान स्थित है रुड़की में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रयाग प्रशस्ति में उत्तराखंड का नाम मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति में उत्तराखंड का नाम मिलता है कर्तृपुर। सेशन आप लोगों ने अभी भी शेयर नहीं किया है, जल्दी से इस सेशन को शेयर कर दीजिए। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अतीत का स्वप्निल नगर कहा गया है। देखिए, अतीत का स्वप्निल नगर कहा जाता है किसे? चंपावत को कहा गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गैज या फिर खगचसी कहा जाता है। गैज या फिर खगचसी कहा जाता है ऊनी पैजामे को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदुवंशी, पवार, राजवंशी, तनवार प्रमुख उपजातियां हैं। तो ये सभी प्रमुख उपजातियां हैं बोक्सा जनजाति की। अगला क्वेश्चन है, चाइना बाल कहा जाता है। चाइना वॉल किसे कहा जाता है? चाइना वॉल कहा जाता है राम बहादुर छेत्री को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य का प्रथम तैरता सोलर प्लांट प्रस्तावित है। राज्य का प्रथम तैरता सोलर पावर प्लांट जो है ये प्रस्तावित किया गया है उधम सिंह नगर में। अगला क्वेश्चन है, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत का श्रेय किसे दिया जाता है? टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत का श्रेय दिया जाता है प्रताप शाह को। अगला क्वेश्चन है, सालम अल्मोड़ा में क्रांति हुई थी। सालम अल्मोड़ा में कब क्रांति हुई थी? ये वर्ष था आपका 1942 का, 25 अगस्त 1942 को सालम क्रांति हुई थी। अगला देखेंगे, मलेरिया से किस पवार शासक की मृत्यु हुई थी? मलेरिया से मृत्यु हुई थी देखिए किसकी? ललित शाह की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक हथिया देवाल बनवाया गया था। एक हथिया देवाल बनवाया था किसने? बाज बहादुर चंद ने। कहाँ पर स्थित है एक हथिया देवाल? कमेंट कीजिए जल्दी से इसका आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 2011 के अनुसार राज्य की औसत साक्षरता दर है। देखिए 2011 के अनुसार राज्य की औसत साक्षरता दर है कितनी? 78.82 परसेंट। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, राज्य में कुल कितनी जनसंख्या, राज्य में कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत जनसंख्या कार्यशील है? तो देखिए राज्य में कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत? अड़तीस दशमलव तीन नौ प्रतिशत जनसंख्या कार्यशील है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया था। राज्य में महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया था वर्ष 2006-7 को। तो इस पॉइंट को भी आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट आपका ये क्वेश्चन है। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।